तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा? तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?
नमस्कार। राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो शून्य दो शून्य के इस चौथे एपिसोड में मैं भद्रायु गुजरात से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। I am sure कि हम छोटे छोटे वीडियो से आपके साथ राष्ट्रीय शिक्षा नीति में जो बदलाव कहे गए हैं, उनके बारे में बातचीत कर रहे हैं। हमने पिछले एपिसोड में पूरी शिक्षा का जो ढांचा बदलने की बात है, उनके बारे में बातचीत की थी। आज तक हम ten plus two plus three करते थे, लेकिन अभी वो ढांचा बदलेगा और five plus three plus three plus four plus three होगा। वो प्लस थ्री जो आखिर में होगा, उसके बारे में हम एक अलग से बातचीत करेंगे। हमने वो देखा था कि फाउंडेशन कोर्स होगा और तीन साल से बच्चा स्कूल में जाएगा और दो कक्षा तक उनका साक्षरता और संख्या ज्ञान के बारे में अच्छी सी बातें फाउंडेशन डाला जाएगा। बाद में जो होगा वो प्रिपरेटरी होगा, बाद में मिडिल स्कूल होगा और नाइन टू ट्वेल्व का पूरा हाई स्कूल सेक्शन बना रहेगा। ये दो तीन बातें यहाँ पर हम स्पष्ट कर लें। एक हमारी शंका रही है कि जब आज पूरे भारतवर्ष में क्लास एक से ही शिक्षा का पूरा माहौल बना है, तब भी प्री स्कूल्स चलते हैं, बहुत से चलते हैं, अनरिस्ट्रिक्टेड चलते हैं, अनरेगुलेटेड चलते हैं। तो हमें दो बातें सोचनी है कि हम कक्षा एक और दो से पहले जो तीन साल, दैट मीन्स बच्चा जब तीन साल का होगा तब उसको स्कूल भेजेंगे, तो क्या ऐसा नहीं होगा कि बच्चे के एक से तीन साल के बीच में भी कोई ऐसा प्राइवेट सिस्टम शुरू हो जाएगा जहां बच्चों को खिलाने के नाम में, खेल देने के नाम में ऐसा कुछ प्ले ग्राउंड वगैरह चलेगा। सरकार को वो देखना होगा कि जब आप पहले तीन साल को तीन वर्ष से स्कूल में डाल रहे हैं तो एक, दो, तीन साल का बच्चा तो स्वतंत्र बचपन अपना सा आनंदित स्वरूप में भोग सकें। ऐसे कोई इरेगुलेटरी काम पूरे देश में शुरू न हो जाए, वो देखने की जिम्मेवारी हमें हासिल करनी होगी। एक दूसरी बात भी है, जो लोग की, लोगों की फरियाद है वो सही है कि हम सब जब स्कूल गए थे तो पाँच छः साल के बाद गए थे। भगवान श्री कृष्ण तो पंद्रह साल के बाद स्कूल गए थे। हमने क्यों ये तीन साल की उम्र के बच्चे को स्कूल सिस्टम में डालने का सोचा है, वो भी हमें ज़रा गहराई से ध्यान देना होगा। हम ऐसा तो नहीं कर रहे हैं कि हमारे बच्चे का बचपन छीन रहे हैं और हमारे जो माता पिता हैं, जो बच्चों को जन्म देने के बाद जल्दी से उनसे छुटकारा चाहते हैं, उनको एक सपोर्टिव एनवायरनमेंट भी पूरा कर रहे हैं। फिर ये तो हमारी आलोचना है, हमारा जो प्रश्न है वो रहेगा। सिस्टम ऐसा बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, हमें देखना है कब क्या होगा। एक बात मैं बहुत अच्छी तरह से क्लियरली बता दूँ कि ये जो शिक्षा नीति है वो कोई जल्दी में नहीं है। नीति डाल दी गई है, चौंतीस साल के बाद आई है ऐसा बताया है, लेकिन ये खुद नीति है, उनका इम्प्लीमेंटेशन नेक्स्ट 25 इयर्स तक चलता रहेगा। वो माइलस्टोन जो बताए हैं उसमें 2023 है, 2025 है, 2030 है, 2040 है, उसके तक क्या करना है। हम जो ये बात कर रहे हैं, पहले तीन प्लस दो, फिर तीन, फिर तीन, ये जो पूरी बात है उसके बारे में शिक्षा नीति में बहुत अच्छी तरह से ये लिख के दिया गया है कि प्राथमिक और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में सार्वभौमिक मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान के लिए राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सरकारें 2025 तक, 2025 तक प्राप्त किए जा सकने वाले चरणवार चिन्हित कार्यों और लक्ष्यों की पहचान करते हुए और उसकी प्रगति को बारीकी से जांच और निगरानी करते हुए अविलंब एक क्रियान्वयन योजना तैयार करेंगी। 2025 तक क्रियान्वयन योजना तैयार करनी है। दैट मीन्स आप ऐसा मत सोचो कि 2021 से या 22 से ये five plus three plus three plus four वाला शुरू हो जाएगा। They are very clear, they are not in hurry at all. ये सजेशन है, कब होगा होगा तब होगा। दे आर वेरी क्लियर कि 2025 तक तो उनका क्रियान्वयन योजना तैयार करनी है। हम समझते हैं कि कोई भी योजना है, वो तैयार करने में इतना साल लगेगा तो उसमें भी थोड़ा बढ़ोतरी हो सकता है। ये जो ढांचा बदलने की बात है, वो कब शुरू होगी, वो क्लियरली कहीं भी नहीं बताया गया है। एक बात हमें बहुत गहराई से ये सोचनी है कि जहाँ तक हम स्कूल में बच्चों को लाने की और उनका स्थायीकरण करने की बात कर रहे हैं, तब वास्तविकता ये भी है कि स्कूल में ड्रॉप आउट बदल रहे हैं। ये शिक्षा नीति में बहुत अच्छी तरह से ये एक्सेप्ट किया गया है, उसका स्वीकार किया गया है कि आज जो जनरल एनरोलमेंट रेशियो है, वो स्टैंडर्ड सिक्स टू एट के लिए 90.9 होता है, वो नौवीं और दसवीं कक्षा में जाते वक्त 79.3 हो जाता है और वो 11-12 में जाते तक 56.5 हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि क्लास वन में जो दाखिल होता है, उसमें से 44 हंड्रेड में से 44 स्टूडेंट ग्यारहवीं कक्षा तक अपना अभ्यास छोड़ देते हैं और वो बाहर निकल जाते हैं। They are not in the school system. ये नीति के अंदर एक जगह पे बताया गया है कि 2017-18 के बारे में 2017178 का जो फिगर है वो ऐसा कहता है कि 6 साल से 17 साल तक का 3.22 करोड़, दैट मीन्स तीन करोड़ 22 लाख बच्चे भारतवर्ष में स्कूल गए ही नहीं हैं, उन्होंने स्कूल देखा ही नहीं है। फिर भी ये नीति ऐसा बता रही है कि हम 2030 तक 100 परसेंट बच्चों को स्कूल में लेके आएँगे। हम तो बहुत खुश हैं, आ जाएँगे तो अच्छा रहेगा, लेकिन आज जब साढ़े तीन, सवा तीन करोड़ लोग बच्चे जो हैं वो स्कूल नहीं देख पाएँगे तो 2030 तक 100 परसेंट को स्कूल में कैसे लाएँगे? हमें यह भी सोचना है कि भारत जैसे गरीब देश में जब पेट में डालने के लिए कुछ नहीं है तो उनके माता-पिता मजबूरन उनके पास शिक्षा के बजाय मजदूरी करवाना पसंद करते हैं। उसके लिए कोई सुझाव शिक्षा नीति में कहीं पे दिखाया नहीं गया है। ड्रॉप आउट के बारे में सरकार स्पष्ट है और हर एक राउंड में क्या होगा वो भी बताया गया है। और प्रोविजनली जो प्रोविज़न ऐसा करके दिया है कि हो सकता है कि स्कूल में भर्ती भी हो जाए और न हो तो क्या हो, उनका भी एक प्रोविज़न है। तो दोनों दौर पर सरकार काम कर रही है। National institute of open schooling जो एनआईओएस बोलते हैं, वो एनआईओएस को बहुत ही संगठित किया जाएगा और ड्रॉप आउट को रोकने के लिए स्कूल जो नहीं जा रहे हैं उनके लिए भी ये काम एन से होगा। दसवीं और बारहवीं कक्षा के लिए तो अभी एन है, लेकिन प्रावधान ऐसा किया जाएगा कि स्कूल प्रणाली के कक्षा तीन, पाँच और आठ के बराबर भी कोई ऐसा अभ्यासक्रम एन या डिस्टेंस लर्निंग में शुरू किया जाएगा ताकि those who are not able to go to the school can go for this syllabus, ये अभ्यासक्रम को अटेंड करें और वो ऑन पेपर कुछ बात कर लें। एक बात मैं यहाँ पे तय बहुत स्पष्ट कर दूँ कि दस और बारह की बोर्ड की परीक्षा के लिए बहुत गलत सी बातें समाज में अभी फैली हुई है। नीति को कोई लोगों ने पूरी तरह से पढ़ा नहीं है और मीडिया में, न्यूज़पेपर में, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में ऐसी बातें की जा रही है जो नीति में नहीं है। Let me be very clear with the lines already noted on the policy paper. 4.37 में ये लिखा गया है, ग्रेड 10 और 12 के लिए बोर्ड परीक्षाएँ जारी रहेंगी। ग्रेड 10 और 12 के लिए बोर्ड परीक्षाएँ जारी रहेंगी। कोचिंग कक्षाओं की आवश्यकताओं को समाप्त करने के लिए बोर्ड और प्रवेश परीक्षाओं की मौजूदा प्रणाली में सुधार किया जाएगा। वर्तमान मूल्यांकन प्रणाली के इन हानिकारक प्रभावों को उलटाने के लिए भी बोर्ड की परीक्षाओं को समग्र विकास को प्रोत्साहित करते हुए फिर से डिजाइन किया जाएगा। बोर्ड की परीक्षाओं को आसान बनाया जाएगा और क्षमताओं और योग्यताओं के आधार पे उनका ऐसा ढांचा बनाया जाएगा ताकि रोट मेमोरी को हम कोई ऐसा स्थान न दें। एक छोटी बात ऐड कर दूँ, मेरी बात समाप्त करूँ। इतना नहीं है, बोर्ड की दसवीं और बारहवीं कक्षा की बोर्ड एग्जाम के अलावा कक्षा तीन, पाँच और आठ, ये तीन कक्षाओं में भी बोर्ड जैसी परीक्षा बच्चों को देनी होगी, ऐसा प्रावधान है। मैं ये लाइन आपको पढ़ दूं। एक उपयुक्त प्राधिकरण द्वारा संचालित ग्रेड थ्री, पाँच और आठ में स्कूल की परीक्षा देनी होगी, वो एक उपयुक्त बोर्ड जैसे प्राधिकरण के द्वारा ली जाएगी।
मैं एक बात ये भी कहूँ कि ए बी सी ऐसे ग्रेड वाले एन आई ओ एस प्रोग्राम्स भी शुरू होने वाले हैं। आ, जो स्कूली शिक्षा में बदलाव हो रहा है उसमें शिक्षकों की आवश्यकता होगी, शिक्षकों की कार्यशैली बदलनी होगी। वो कैसे बदलेंगे वो नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे। आज मैंने आपकी डेढ़ मिनट ज़्यादा ले ली है, क्षमा प्रार्थना के साथ। Thank you for being with me. All the best from Bhadrayu, Gujarat. Thank you.
तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा, ढूंढता है तो किसका सहारा।